दोस्तों अगर आपने भी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से मैट्रिक का एग्जाम 2023 में उत्तीर्ण किए हैं और आप मुख्यमंत्री बालक बालिका माध्यमिक प्रोत्साहन योजना 2023 के लिए अपना फॉर्म फिलअप किए हुए हैं और आप अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दिए हैं, तो अब आपको इंतजार होगा bank verification का कि आखिर हम लोगों का जो bank verification है वो कब होगा। और आप लोग बार बार कमेंट करके भी पूछ रहे थे कि bank verification कब होगा, इसका कोई डेट बताइए। तो फाइनली आज हम उसी के रिगार्डिंग बात करने वाले हैं कि आखिर आप लोगों का जो bank verification है वो कब तक होगा। तो पूरी जानकारी समझने के लिए आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे Like Share जरूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। और आप वीडियो को कहीं से भी स्किप करते हैं तो ये सारे जानकारी से आप वंचित रह जाएंगे, जिसके कारण हो सकता है कि आप लोगों का जो payment है वो नहीं आ पाएगा। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो को आप शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। और अगर अभी तक आप अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट नहीं किए हैं तो किस प्रकार से आप अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर सकते हैं, उस टॉपिक पर हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं। उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं और स्टेप बाय स्टेप अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट करना सीख सकते हैं। तो फिलहाल हम बात करने वाले हैं कि अगर आप matric pass scholarship 2023 के लिए अपना फॉर्म फिलअप किए हुए हैं और आप अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दिए हैं, तो जब आप अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट किए होंगे तो कुछ इस प्रकार से आपको एक रिसीविंग मिला होगा, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री बालक बालिका माध्यमिक प्रोत्साहन योजना 2023 का ये रिसीविंग है। और इस रिसीविंग पर आप देखेंगे तो नीचे में एक चीज बताया गया है, जैसा कि यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं लिखा हुआ है और date will be given on the website to verify the bank account within that the date login to the portal with your user name and password you will verify the bank account for payment. यानी कि आप लोगों को दस हजार रुपये की राशि लेने के लिए मेधा सॉफ्ट के ऑफिशियल पोर्टल पे यूजर आईडी और पासवर्ड के माध्यम से लॉगिन करके bank verification करना होगा, उसके बाद ही आप लोगों को payment आपके अकाउंट में भेजा जाएगा। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो बताया गया है कि इसके लिए जो है आपको एक डेट दिया जाएगा, उस डेट में आपको ये काम करना होगा। तो ऐसे में आपको कैसे पता चलेगा कि आप लोगों का जो bank verification है वो कब होगा। और यहाँ पर कोई भी डेट मेंशन नहीं किया गया है कि आखिर आप लोगों को जो bank verification का डेट मिलेगा वो कब तक मिलेगा। तो फाइनली आज के हम इस वीडियो में उसी के रिगार्डिंग बात करेंगे कि आप लोगों का जो ये डेट है वो कब मिलेगा। तो आप वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा, वीडियो को आप अंत तक देखिएगा। और यहाँ पर आप देखेंगे तो रिसीविंग पर बताया गया है नोट में the application for the scholarship has not been completed, यानी कि आपका जो ये स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो फाइनल रूप से कंप्लीट नहीं हुआ है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो बताया गया है the application will complete after bank payment verification, यानी कि आप लोग जब bank payment verification कर देंगे उसके बाद जो है आप लोगों का ये स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो कंप्लीट होगा। तो चलिए अब हम आपको बता देते हैं कि आप लोगों को जो bank verification का डेट मिलेगा वो कब तक मिलेगा। लेकिन उससे पहले हम आपको एक चीज दिखाना चाहता हूं जिसको आप पहले देख लीजिए। तो देखिए अभी जो है आप लोग अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट किए होंगे या अभी आप मेधा सॉफ्ट के ऑफिशियल पोर्टल पे लॉगिन करेंगे अपने यूजर आईडी और पासवर्ड के माध्यम से, तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसा कि अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं, पहला जो ऑप्शन है वो रजिस्ट्रेशन का है, दूसरा है डिपार्टमेंट एंड bank verification और तीसरा है फाइनलाइज एप्लीकेशन और चौथा है प्रिंट एप्लीकेशन का। और अभी आप अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दिए होंगे तो ये सभी ऑप्शन के सामने यहाँ पर आप देखेंगे तो ये सारा ऑप्शन ग्रीन हो चुका है और इस प्रकार से आपका टिक हो गया होगा। लेकिन जब आप लोगों को bank verification का डेट दिया जाएगा उस डेट में आप मेधा सॉफ्ट के ऑफिशियल पोर्टल पे अपना यूजर आईडी और पासवर्ड के माध्यम से लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार से पांच ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसमें पहला ऑप्शन आपको रजिस्ट्रेशन का मिलेगा, दूसरा मिलेगा डिपार्टमेंट एंड bank verification, तीसरा मिलेगा फाइनलाइज एप्लीकेशन का और चौथा approve for payment by the student का और पंचमा आपको मिलेगा प्रिंट एप्लीकेशन का। यानी कि आप लोगों को जो एक ऑप्शन बच जाएगा वो approve for payment वाला ऑप्शन बच जाएगा और जैसे ही आप लोगों को approve for payment वाला ऑप्शन मिलेगा आप लोगों को bank verification कर लेना है। जैसा कि अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं। और जैसे ही आप लोग अपना bank verification कर लेंगे यहाँ पर आप देखेंगे तो ये सारे ऑप्शन में ग्रीन टिक मिल जाएगा और ये सारा का सारा ग्रीन हो जाएगा। जैसा कि अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं इस स्टूडेंट का जो है हम bank verification कर चुके हैं तो यहाँ पे bank verification के सामने भी ग्रीन टिक लग चुका है। लेकिन अब बात आती है कि ये ऑप्शन आपको मिलेगा कब, तो चलिए हम उसके रिगार्डिंग भी बात कर लेते हैं। लेकिन ये ऑप्शन आपको मिलेगा तो आप कैसे पता करेंगे कि आपको ये ऑप्शन मिल चुका है, तो चलिए ये चीज पता करने का हम आपको एक और ऑप्शन बता देते हैं जहां से आप इस चीज को पता कर सकते हैं। तो देखिए अभी जो है आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करेंगे और यहाँ पर फाइनलाइज वाले सेक्शन में देखेंगे तो यहाँ पर आपको यस देखने को मिलेगा और यहाँ पर आप देखेंगे तो जिस डेट को आप अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट किए होंगे वो डेट देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप देखेंगे तो एप्लीकेशन payment स्टेटस में इन प्रोसेस लिखा हुआ मिलेगा। लेकिन जब आप लोगों को bank verification का डेट मिल जाएगा तो यहाँ पर जब आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपके सामने ऑप्शन शो होगा, जहां पर आप देखेंगे तो फाइनलाइज वाले सेक्शन में अगर आप अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दिए होंगे तो यहाँ पर आपको यस लिखा हुआ मिलेगा और यहाँ पर आप जिस डेट को अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट किए होंगे वो डेट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप देखेंगे तो एक ऑप्शन शो होगा पेंडिंग का और यहाँ पर आप देखेंगे तो एप्लीकेशन payment स्टेटस वाले सेक्शन में लिखा हुआ मिलेगा approve for payment pending, यानी कि आप लोगों का जो approve for payment का ऑप्शन आया हुआ है उसको अभी तक आप सबमिट नहीं किए हैं तो यहाँ पर आपको पेंडिंग लिखा हुआ मिलेगा। तो इस प्रकार से जब आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करेंगे तो वहां पर आपको देखने को मिलेगा कि आपका जो है approve for payment status जो है अभी पेंडिंग है, तो उसको आपको सबमिट करना होगा।
अब चलिए हम बात कर लेते हैं मेन मुद्दा की ओर, जिसकी जानकारी आप कमेंट करके बार बार पूछ रहे थे। तो आप लोगों का जो कमेंट आ रहा था उस कमेंट में लिखा हुआ रहता था कि आखिर हम लोगों का bank verification kab hoga। तो जैसा कि हम आपको सारा जानकारी बताए हैं कि आप लोगों का जो bank verification होगा उसके लिए आपको एक डेट दिया जाएगा, उस डेट में आपको bank verification करना होगा। तो यहाँ पर आप लोग देखे हैं कि इसके लिए कोई भी फाइनल डेट नहीं बताया गया है कि इसी डेट में आप लोगों को bank verification करना है। यहाँ पर सीधा बताया गया है कि आप लोगों को एक डेट दिया जाएगा, यानी कि ये डेट जो है आप लोगों को कभी भी दिया जा सकता है। हो सकता है कि आप लोगों का जो bank verification वाला ऑप्शन है वो पाँच दिन बाद ही आप लोगों को देखने को मिल जाए, या आप लोगों का bank verification का ऑप्शन आने में दस दिन, पंद्रह दिन, एक महीने का भी समय लग सकता है। यहाँ पर कोई भी फाइनल डेट नहीं बताया गया है कि आखिर आप लोगों का bank verification kab hoga। तो इसके रिगार्डिंग हम फाइनल डेट नहीं बता सकते हैं कि आखिर आप लोगों का जो है bank verification kab hoga। अगर यहाँ पर कोई डेट दिया गया रहता कि आप लोगों का जो bank verification है वो कब होगा, तो हम आपको आसानी से बता देते कि आप लोगों का जो bank verification है वो इसी डेट को होने वाला है। लेकिन यहाँ पर वैसा कुछ बताया गया नहीं है। लेकिन अनुमानित डेट बताए तो इसका जो डेट है वो पंद्रह अक्टूबर तक आने की संभावना है। आप लोगों का जो bank verification है वो पंद्रह अक्टूबर तक हो सकता है। तो आप लोग निश्चिंत रहे और अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करते रहें, और जैसे ही आप लोगों का bank verification का डेट आएगा तो हम आपको वीडियो बनाकर जानकारी दे देंगे कि किस प्रकार से आपको bank verification करना है। तो अभी आप लोग घबराइए नहीं कि आप लोगों का जो bank verification है वो कब होगा। जब भी approve for payment का ऑप्शन आ जाएगा हम आपको जानकारी दे देंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो काफी ज्यादा पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा। इसी तरह की अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर अभी भी आपके मन में किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने का पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।